तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ kaliyowalaplazo। इसे आप कली प्लाजो भी बोल सकते हो। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपको सिलाई का शौक़ है, सिलाई की बारीकियाँ सीखना चाहते हो, घर बैठकर अगर आप सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कली प्लाजो की कटिंग कैसे की जाती है और कैसे इसकी स्टिचिंग की जाती है। आप देख सकते हो मेरे पास ये जो कपड़ा है, इस कपड़े को मैंने इस प्रकार से डबल बिछा रखा है। ये देखिए, कपड़े को डबल बिछा रखा है और सवा दो मीटर मैंने टोटल ये कपड़ा लिया है। जब भी आपने कली प्लाजो की कटिंग करनी है, कपड़े को पहले डबल कर लें, जैसे इसको मैंने डबल कर रखा है, और डबल करने के बाद फिर आपको इसे करना है फोर फोल्ड। ये देखिए, इस प्रकार से इसे फोर फोल्ड कर लें। फोर फोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स, अब आप इस कपड़े को क्या करें, इस प्रकार से बिछाएं, यानी कि जो किनारी वाले हिस्से हैं ये आपको रखना है अपनी तरफ और जो बंद वाला भाग है वो आपको रखना है उस तरफ। और दोस्तों, इसमें मैं एक चीज़ और क्लियर कर देता हूं कि जब भी आपने कली वाला कोई प्लाजो बनाना है तो इसमें जनरली सवा दो मीटर या फिर ढाई मीटर कपड़ा लगता है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ा घेर चाहते हो, जैसे कि अनारकली सूट होता है या फिर अम्ब्रेला सूट होता है, तो उतना ही ज़्यादा आपका कपड़ा लगेगा। एक मीडियम साइज़ के लिए ढाई मीटर कपड़ा, सवा दो मीटर कपड़ा सफिशिएंट होता है और इसमें से आराम से आपकी जो हैं छः छः कलियाँ निकल जाती हैं, यानी कि एक पल्ले में छः कलियाँ आराम से लग जाएंगी। इसमें से टोटल मैंने निकालनी है बारह कलियाँ, क्योंकि कपड़े को मैंने इस प्रकार से बिछा रखा है। देखिए, एक, दो, तीन और चार, यानी कि चार तय में इस कपड़े को मैंने रखा है। और एक जो तय है इसकी ये वाली, एक, एक तय में से निकलेंगी इसकी तीन कलियां और इसी प्रकार से तीन इसमें से निकल जाएंगी, तीन इसमें से, तीन इसमें से और तीन इसमें से, टोटल हो जाएंगी बारह कलियां। हम बारह कली का ये कली का जो है प्लाजो बना रहे हैं। तो कली का प्लाजो बनाते समय सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है दोस्तों, केवल तीन ही मेजरमेंट आपको चाहिए। वो तीन मेजरमेंट कौन कौन से हैं? पहला है लंबाई, यानी कि जो इसकी जो लंबाई है दोस्तों वो है अड़तीस इंच। दूसरा होता है कमर, कमर इसकी है बत्तीस, और तीसरा है दोस्तों इसका हिप साइज, वो है अड़तीस इंच। इसमें थाइज के नाप की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये लूज़ बनता है, केवल तीन ही नाप इसमें चाहिए। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको नीचे एक निशान लगाना है इस प्रकार से। देखें, हम नीचे से शुरुआत करेंगे। नीचे से आपको एक निशान लगाना है दो इंच पर, यानी कि नीचे से फोल्ड करने के लिए हमें जो कपड़ा चाहिए वो चाहिए दो मीटर। ये देखें, यानी कि नीचे से जो फोल्ड करने के लिए हमें कपड़ा चाहिए वो चाहिए दो इंच, तो दो इंच पे मैंने एक निशान लगा दिया है। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इसकी लंबाई की। लंबाई इसकी अड़तीस है, तो अड़तीस इंच का जो निशान आपको लगाना है, इस निशान से जो मैंने लगाया है ये देखें, अड़तीस इंच इसकी हो गई लंबाई। अब ये जो लंबाई वाला निशान है, यहाँ पर आपको इस प्रकार से सीधा एक निशान खींचना है।
और जिस प्रकार से मैंने नीचे दो इंच कपड़ा रखा है उसी प्रकार से इसमें ऊपर भी आपको दो इंच कपड़ा रखना है, क्योंकि इसके अंदर हमने ऊपर फोल्ड करने के लिए जो लास्टिक लगानी है, अगर लास्टिक नहीं भी लगानी आप नाड़ा डालना चाहते हो तो दो इंच कपड़ा ऊपर इस प्रकार से एक्स्ट्रा रख लें। अब फ्रेंड्स इसके बाद जो बात होती है वो होती है टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक कितना इसका अर्ज है, यानी कितना ये कपड़ा है, ताकि उसमें से हम कलियाँ निकाल सकें। ये तो आपको पता है कि इस एक पल्ले में से हमने तीन तीन कलियाँ निकालनी है। तो तीन कलियाँ निकालने के लिए क्या करना होगा, जितनी भी यहाँ से टोटल दूरी आ रही है उतनी दूरी में आपको तीन का भाग देना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी जो टोटल दूरी है वो है 21 इंच। तो 21 इंच में हमने तीन का भाग देना है। 21 में तीन का भाग देंगे तो संख्या प्राप्त होगी सात, यानी कि सात या इक्कीस। तो सात सात इंच पे आप इस प्रकार से निशान लगा लें। देखें सात इंच पे एक निशान ये लगा दिया और सात इंच पे एक निशान मैंने ये लगा दिया। तो एक दो और तीन, ये टोटल हो गया सात सात, सात दो चौदह, सात या इक्कीस। तीन कलियों का निशान मैंने इसमें लगा दिए हैं इस प्रकार से। अब फ्रेंड्स बात करते हैं ऊपर की तरफ, ऊपर आते हैं। अब इसकी जैसा कि आपको पता है कमर है बत्तीस, तो ये देखिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बत्तीस कमर है। अगर दोस्तों मैं बत्तीस कमर को इस प्रकार से आपको फोल्ड करके दिखाता हूँ, ये देखें ये होगी इसकी टोटल बत्तीस कमर, ये फिक्स कमर है। तो बत्तीस कमर में आपको प्लस करना है दस इंच और। ये देखिए इसमें दस इंच में प्लस कर देता हूँ, बत्तीस में दस प्लस करता हूँ, कितना होता है, ये होता है बयालीस इंच। अब आप ये सोचो कि दस इंच प्लस क्यों किया है, तो दोस्तों ये देखिए बत्तीस इंच जो उसकी तैयार कमर है, ये इसकी बत्तीस कमर है, ठीक है। अगर इस तैयार कपड़े के अंदर, तैयार के अंदर मार्जिन तो है ही नहीं, तो अगर इसमें मैं लास्टिक लगाऊंगा तो लास्टिक लगेगी कैसे। तो लास्टिक को लगाने के लिए हमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए वो चाहिए कम से कम दस इंच। तो दस इंच इसमें ऐड करूंगा तो ये हो जाएगा बयालीस इंच। तो ये देखिए बत्तीस में दस प्लस कर दिया, कितना हो गया बयालीस। इसी प्रकार से आपकी कितनी भी कमर हो उसमें आपको दस इंच पहले प्लस करना है। उसके बाद आपको उस जो संख्या प्राप्त होगी, जैसे कि बत्तीस में मैंने दस प्लस कर दिया, संख्या प्राप्त हुई बयालीस। अब बयालीस में दोस्तों आपको भाग कितने का देना है, बयालीस में आपको भाग देना है बारह का, क्योंकि इसके अंदर हम बारह कली बना रहे हैं। तो बयालीस में हम जब बारह का भाग देंगे तो उस हिसाब से इसकी जो कली है ऊपर से आएगी, यानी कि कली जो होती है नीचे से हमेशा चौड़ी होती है और ऊपर से वो सकड़ी होती है। तो बयालीस में हम बारह का भाग देंगे तो जो संख्या प्राप्त होगी वो मैं आपको कैलकुलेटर पर करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए टोटल जो है हमारे पास बयालीस इंच का कपड़ा होगा, बयालीस, ठीक है। अब इसमें मैं भाग दूंगा, ये भाग वाला बटन मैंने दबा दिया। भाग कितने का देना है, आपको देना है बारह का, क्योंकि बारह का लगा रहे हैं। अब संख्या कितनी प्राप्त हुई, थ्री पॉइंट फाइव, यानी कि जो कली ऊपर से जो तैयार होगी हमारी वो साढ़े तीन इंच की होगी। थ्री पॉइंट फाइव का मतलब है साढ़े तीन इंच। अब साढ़े तीन इंच की जो कली है वो किस प्रकार से कट करनी है आपको मैं बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से आपको साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है। ये साढ़े तीन इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। ये तो हो गया फिक्स कली का नाप। लेकिन दोस्तों जब कलियों को हम आपस में जोड़ते हैं तो दोनों ही तरफ जब जोड़ते हैं तो मार्जिन में आधा आधा इंच कपड़ा चला जाता है। तो इसलिए आपको क्या करना है, साढ़े तीन की जगह साढ़े चार इंच पे एक निशान लगाना है। टोटल जो कली तैयार रखनी है आपको साढ़े चार की रखनी है। अब ये जो साढ़े चार का निशान है दोस्तों, इस साढ़े चार इंच वाले निशान को आपने कहाँ जाके मिलाना है, नीचे सात इंच वाले निशान से। ये देखिए इस प्रकार से इसको मिला दें।
और बीच में इस प्रकार से हल्के हल्के डॉट्स लगा दें, ये देखें। अब इस डॉट्स का मतलब ये है, अभी मैंने हल्के लगाएं, बाद में आप एक लंबे स्केल से इनको आपस में मिला लें इस प्रकार से, ये देखें। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप देख सकते हो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है टोटल हमारी चार कलियाँ एकदम कट जाएंगी। कैसे कटेंगी देखिए, एक दो तीन चार, क्योंकि कपड़ा चार तय में। तो सबसे पहले ये चार कलियाँ इनकी मैं कटिंग करता हूँ और इसके बाद बाकी की जो कलियाँ होंगी उनकी मैं कटिंग करूँगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से चार कलियाँ मैंने काट ली हैं। अब ये जो चार कलियाँ मैंने काटी हैं, इन चारों कलियों को इस प्रकार से उठा लें और अब इनको आपने इस प्रकार से रखना है इसके सामने। ये देखें, ये चारों कलियों को इसके सामने रख दें, इसके ऊपर रख दें और ऐसे कैसे अब आपको ये जो चारों कलियां और काट लेनी है इसके साथ ही आसानी से कट जाएंगी। देखें कहीं से छोटा बड़ा हो उसको भी आप बराबर कर सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ से ये थोड़ा सा छोटा बड़ा है तो इसको भी बिल्कुल बराबर कर लें इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स चार और चार कितनी हो गई, टोटल आठ कलियाँ हो गई। अब इन कलियों को फिर उठा लें इस प्रकार से। अब फिर इसको इस प्रकार से आप रख लें, ये देखें। तो कुल मिला के इस प्रकार से आपकी जो है बारह कलियाँ कट जाएंगी। बिल्कुल इसके सामने आपको रखना है, ये देखें आराम से, और ऐसे कैसे इसकी आपने कटिंग कर देनी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से चार कम चार, चार दूनी आठ और चार तिया बारह, ये बारह कलियाँ मैंने इसमें काट ली हैं। अब दोस्तों कलियों की कटिंग करने के बाद बात आती है इसके क्रोच एरिया की, यानी कि आसन की। आसन की कटिंग आपको कैसे करनी है, ये जो चार कलियाँ आपने इस तरफ रखी हैं, कोई सी भी चार कलियाँ आप रख सकते हो, क्योंकि चारों के ये बारह की बारह कलियाँ बिल्कुल बराबर हैं, तो कोई सी भी चार कलियाँ आप इधर रख सकते हो, जैसे कि मैंने इसमें रख ली हैं। अब आपको क्या करना है, इस जगह से, यानी कि ये जो दो इंच का निशान है जो हमने ऊपर फोल्ड करना है, इस जगह से आपको निकालना है इसका क्रोच एरिया। क्रोच एरिया निकालने का बिल्कुल आसान तरीका ये है दोस्तों, जो भी आपका हिप साइज हो, हिप साइज का आपको चौथा हिस्सा करना है और उसमें दो इंच प्लस कर लेना है। यानी कि इसका जो हिप साइज है वो है अड़तीस इंच, और अड़तीस का दोस्तों जो चौथा हिस्सा यानी एक चौथाई होता है वो होता है साढ़े नौ। ये देखिए साढ़े नौ पर निशान लगा दिया, और इसके अलावा इसमें आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना है, ये देखिए इस प्रकार से। तो कुल मिला के कितना होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हो गया साढ़े ग्यारह। तो इसका जो क्रोच एरिया बनेगा वो बनेगा साढ़े ग्यारह। अब ये जो निशान इसको थोड़ा सा लंबा खींच इस प्रकार से, और अंदर की तरफ आपको एक निशान लगाना है दो इंच पर, ये देखें। और इस दो इंच वाले निशान को आपने इस प्रकार से मिलाना है, ये देखें क्रॉस में, इसको क्रॉस में इस प्रकार से लेके जाएं और यहाँ से आपको करनी है इसकी गोलाई, ये देखें इस प्रकार से। और इस प्रकार से ये जो गोलाई वाला निशान है यहाँ पर आपको करनी है इसकी कटिंग। फिलहाल ये दो कलियाँ हैं, चार कलियाँ, आठ कलियाँ, इनको रखता हूँ मैं साइड में। और इसी जगह पर हमने जो है इसके क्रोच एरिया की कटिंग करनी है, ये देखें यहाँ से बिल्कुल भी कटिंग नहीं करनी, और इस प्रकार से यहाँ से इसको घुमाव देते हुए आपने इसका क्रोच एरिया यानी कि आसन है उसकी कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से देखें ये जो हमारा कली प्लाजो है इसकी कटिंग हो चुकी है। कटिंग करने के बाद अब मैं आपको ये बताता हूँ कि इसकी जो स्टिचिंग है वो किस प्रकार से करनी है। स्टिचिंग करना बहुत ही आसान है, आपको बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो उसका क्रोच एरिया है, क्रोच एरिया के जो पार्ट्स हैं सबसे पहले इनको अटैच करें। कैसे करना है, दो पल्ले उठा लें यानी दो कलियाँ उठा लें, इनको आपने यहाँ से स्टिच लगाते हुए बिल्कुल सिंपल तरीके से एक हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए आपको सिलाई लगानी इधर और इधर। ये सिलाई लगाने के बाद बाकी की जो कलियाँ हैं वो कैसे जोड़नी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो टोटल चार कलियाँ ये हैं, चार ये हैं और ये जो दो कलियाँ थी, एक ये हो गया और एक ये हो गया, टोटल ये भी चार थी। इनकी ये जो क्रोच एरिया की सिलाई मैंने लगा दी है। अब एक ऊपर वाले पार्ट को हटा लें इस प्रकार से, जैसे इसको मैंने हटा लिया है। अब आप देख सकते हो कि ये जो मैंने सिलाई लगाई है, अब इस सिलाई को लगाने के बाद आपको इसका थोड़ा लुक अटपटा सा ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब ये चार कलियाँ भी आप हटा लें इस प्रकार से। बहुत सिंपल तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अब ये जो चार कलियाँ हैं इसके अंदर आपको ऐड करनी है किस प्रकार से, ये देखिए आपको करना कुछ नहीं है, एक कली उठाएँ और एक कली को उठा के इधर अटैच कर लें इस तरफ, ठीक है, इधर अटैच हो जाएगी। इसी प्रकार से दूसरी कली उठाएँ और इधर ये अटैच हो जाएगी इस प्रकार से, ये देखें। तो यानी कि एक, एक जो पल्ला है आपका इस प्रकार से एक दो तीन, तीन कलियाँ लग जाएंगी। इसी प्रकार से बाकी की जो दो कलियाँ हैं इनको भी आपने बिल्कुल सिंपल तरीके से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए एक इधर अटैच कर देनी है और उसके बाद एक कली आपने उधर अटैच कर लेनी है। तो दोस्तों आप देख सकते हो सिलाई लगानी बहुत आसान थी, इसलिए मुझे लगा कि सिलाई दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है। और इस प्रकार से देखिए ये तीन कलियाँ इधर हो चुकी हैं, तीन कलियाँ इधर हो चुकी हैं और बीच की सिलाई हमने पहले लगा ही दी थी। सेम इसी प्रकार से ये देखिए दूसरा इसका पल्ला है, इसमें भी मैंने इसी प्रकार से जो है सिलाई लगाई है। अब सिलाइयाँ लगाने के बाद अब ये टोटल दो पल्ले हैं हमारे पास। अब आपको क्या करना है, बहुत ही आसान है। अब आपको जो साइड की जो सिलाई है ये वाली, आपको सीधी एक सिलाई लगानी है, यहाँ से स्टार्ट करना है और सीधा सिलाई को नीचे लेकर जाना है। सेम इसी प्रकार से इधर से भी आपको सीधी सिलाई लगानी है। देखिए ऊपर से स्टार्ट कर लें चाहे नीचे से कर लें, कोई दिक्कत नहीं है, सीधी सिलाई लगा दें। अब जब आप साइड की सिलाई लगा दोगे, साइड की सिलाई लगाने के बाद दोस्तों जब ये साइड की सिलाई लग जाएगी इस प्रकार से, ये देखिए पूरा इतना बड़ा इसका घेर बन जाएगा। और उसके बाद आपको फिर नीचे का जो पल्ला है ये वाला, इसको आपने इस प्रकार से फोल्ड करते हुए बिल्कुल आसानी से सीधी सीधी सिलाई लगा देनी है, क्योंकि हमने दो इंच यहाँ से लिया था तो बहुत आसानी से सिलाई लग जाएगी। इस सिलाई को लगाने के बाद इसका अगला प्रोसीजर मैं आपको बताऊँगा। तो फ्रेंड्स साइड की सिलाई मैंने लगाई, साइड की सिलाई लगाने के बाद इसका लुक कुछ ऐसा आया। और उसके बाद मैंने लगाई इसमें नीचे ये वाली सिलाई जो हमने इसमें दो इंच एक्स्ट्रा जो कपड़ा रखा था। इसके बाद दोस्तों ये देखिए मैं आपको इसको पूरा दिखा देता हूँ। एक इसकी लेग ये हो गई और एक इसकी लेग ये हो गई, ठीक है। दोनों ही लेग में आप देख सकते हो छः छः कलियाँ आप देख सकते हो, एक दो तीन चार, पाँच और छः, ये छः कलियाँ हैं। अब दोस्तों छः कलियाँ इधर हो गई, छः कली इधर हो गई, टोटल हो गई बारह कली। अब इसके बाद बिल्कुल सिंपल है, आपको ये देखिए इसका जो सेंटर पॉइंट है यानी कि जो क्रोच एरिया है, इसको इस प्रकार से पकड़ते हुए यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है और इस सिलाई को आपने इस तरफ से निकाल देना है। और इस प्रकार से दोस्तों आपका जो कली वाला जो ये प्लाजो है इसका कंप्लीट हो जाएगा नीचे का पार्ट। उसके बाद आएंगे हम ऊपर वाले हिस्से पे। ऊपर वाले हिस्से को बहुत आसान है, जिस प्रकार से नीचे से मैंने फोल्ड किया उसी प्रकार से आपने इधर से दो इंच उसको कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है। देखें कहीं से भी आप सिलाई स्टार्ट कर सकते हो। इधर से मैं सिलाई की स्टार्टिंग करूंगा, लेकिन जब मैं सिलाई को ख़त्म करूंगा तो बिल्कुल यहीं पर लाके ख़त्म नहीं करना, हमने बीच में दो इंच का गैप छोड़ना है। वो दो इंच का जो गैप छोड़ा जाएगा दोस्तों वो छोड़ा जाएगा लास्टिक को पिरोने के लिए, लास्टिक को डालने के लिए। ये सब कुछ करके मैं आपको दिखाता हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगा लास्टिक किसके अंदर कैसे लगानी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए क्रोच एरिया की जो सिलाई है वो भी मैंने लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद इसका ऊपर से जो नेफा है इसको भी मैंने फोल्ड कर लिया है। और आप ये देखें इस जगह से, ठीक है, आप देख सकते हो मेरी उंगली अंदर जा रही है, लगभग मैंने दो से ढाई इंच इस जगह स्पेस छोड़ा है। ये स्पेस छोड़ा है मैंने लास्टिक को डालने के लिए। अब इसके अंदर दोस्तों जो लास्टिक को हमें डालना है किस तरह से डालना है ये देखें, क्योंकि पूरे में लास्टिक डलेगी और कमर इसकी बत्तीस है। ये देखें यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो लास्टिक है मैं आपको दिखा देता हूँ, इस लास्टिक को टोटल ये है बत्तीस कमर, आप देख सकते हो ये बत्तीस पे मैं निशान लगा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन जितनी भी कमर होती है कभी भी उतनी लास्टिक नहीं डल जाती, उससे लगभग तीन इंच आपको लास्टिक कम लेनी है। तो बत्तीस में से तीन कम करते हैं कितना होता है उनतीस, आपको उनतीस इंच की लास्टिक इसके अंदर लगानी है। तो उनतीस इंच पे इसको पहले मैं ऐसे कट कर लेता हूँ, इसको मैंने कट कर लिया है। और कट करने के बाद दोस्तों ये देखिए ये जो लास्टिक है आराम से आप देख सकते हो कितनी बड़ी इसके अंदर आराम से स्ट्रेच ये हो जाएगी। अब इस लास्टिक को डालने के लिए देखिए एक सेफ्टी पिन है मेरे पास, सेफ्टी पिन का एक छोर आपने इस प्रकार से इसके अंदर डालना है और ये जो स्पेस है जो मैंने छोड़ा हुआ है इस स्पेस के अंदर आपने इस लास्टिक को एक छोर से डालना है और इस छोर से आपको इसको निकाल लेना है, जो कि बहुत ही आसान है। इस प्रकार से धीरे धीरे इस लास्टिक को इसके अंदर डालें और एक छोर से डालते हुए दूसरे छोर से इसको निकाल लें। तो फ्रेंड्स लास्टिक को एक छोर से डाला, दूसरे से मैंने निकाल लिया। अब इस लास्टिक के जो टुकड़े हैं आपस में अलग हैं, इनको आपस में इस प्रकार से अटैच करें, एक सीधी सिलाई लगा दें। सिलाई लगाने के बाद ये लास्टिक आराम से इसके अंदर चली जाएगी और जो बाकी बची हुई जगह है यहाँ पर आपको दोबारा सिलाई लगानी है। ये सारा का सारा प्रोसीजर मैं आपको दिखाता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों सिलाई तो मैंने लगा ली है, लास्टिक के जो टुकड़े अलग थे इनको मैंने एक साथ जोड़ लिया है। जो भी एक्स्ट्रा धागे इनको कट कर लें। अब कट करने के बाद अब ये देखें लास्टिक जो आराम से इसके अंदर आर पार हो जाएगी, ये देखें, ठीक है। अब ये जो बचा हुआ स्पेस था जो हमने सिलाई के लिए जो जगह छोड़ी थी, यहाँ पर आपको वापस सिलाई लगा लेनी है, जो कि बहुत ही आसान है। ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखा देता हूँ।
दोस्तों ये सिलाई भी मैंने लगा ली है। जो भी धागे हैं एक्स्ट्रा हाथों हाथ उनकी आप कटिंग कर लें, क्योंकि बाद में एडिटेड करते हैं, इनसे क्या है सफाई नहीं आती, फिनिशिंग नहीं रह पाती। अब लास्टिक तो उसके अंदर लग चुकी है, लेकिन लास्टिक अपनी जगह पर सेट नहीं है। इसके लिए दोस्तों क्या करना होता है आपको, अब बिल्कुल बीचों बीच आपको क्या करना है, इसमें सिलाई लगानी इस प्रकार से देखें, लास्टिक अपनी जगह प्रॉपर जगह बना ली, देखें। लेकिन ये सिलाई लगाना कभी एक तरीका है, एक ढंग है। ये देखें बिल्कुल बीचों बीच पहले सुई जो है आप देखें, सुई को मैंने इसके अंदर फिक्स कर रखा है, सुई ऊपर नहीं होनी चाहिए। और ये जो कपड़ा है ये वाला जो हमने एक्स्ट्रा जो दस इंच कपड़ा लिया था, ये हमारी गैदर्स बनेंगी किस प्रकार से, इन कपड़े को इस प्रकार सरकाना है और लास्टिक जो उसके अंदर है उसको इस प्रकार से खींचना है। और उसको खींचते हुए फिर आपको जो है इसकी सिलाई लगानी बिल्कुल बीच में सेंटर में, और पीछे से भी आपको थोड़ा थोड़ा मशीन को इस कपड़े को खींचना है देखें। और इस प्रकार से दोस्तों आप देख सकते हो जो लास्टिक है हमारी बहुत फिनिशिंग के साथ लगती जाएगी। तरीका वही है, ये जो गैदर से पहले आपको इस तरफ सरकाना है और इन गैदर्स को बाद में आपने इस प्रकार से खींचना है, ये देखें। और इसी प्रकार से पूरी की पूरी लास्टिक आपको लगा लेनी है। तरीका मैंने आपको बता ही दिया है। तो फ्रेंड्स लास्टिक भी हमारी लग चुकी है और लास्टिक लगाने के बाद इसका कैसा लुक है, पूरा का पूरा फाइनल लुक आपको एक बार मैं दिखाता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स ये है इसका फाइनल लुक, आप देख सकते हो। अब इसके अंदर जो काम रह गया है वो रह गया है दोस्तों सिर्फ इंटरलॉक और प्रेस का। प्रेस करने के बाद जो थोड़ा बहुत खिंचाव होता है इस कलियों में वो आसानी से निकल जाता है और ये जो प्लाजो पहनने के लिए रेडी है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कली प्लाजो की कटिंग कैसे की जाती है और कटिंग के साथ साथ मैंने आपको ये भी बताया किस प्रकार से इसकी जो स्टिचिंग है की जाती है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.